जय हिंद दोस्तों, CBI एक नौकरी नहीं है, CBI एक एडवेंचर वाला वेंचर है। कैसे हैं आप लोग? मैं Isha Kapoor आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपको CBI ज्वाइन करने के पांच तरीके बताऊंगी। CBI के बेनिफिट और उसकी सैलरी के बारे में, CBI के यूनिफॉर्म और वेपन्स के बारे में और CBI की Promotions के बारे में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे दोनों चैनल्स कपूर खानदान ब्लॉग्स और Kapoor GuruCool को सब्सक्राइब कर लिए फटाफट। CBI को ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि CBI ज्वाइन कैसे करना है। आज मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पूरे पांच तरीके बताऊंगी CBI ज्वाइन करने के। पहला तरीका एमटीएस के एग्जाम के थ्रू, दूसरा तरीका एसएससी सीएचएसएल एग्जाम के थ्रू, तीसरा और सबसे कॉमन तरीका और सबसे ज़्यादा वैकेंसीज वाला तरीका है एसएससी सीजीएल के थ्रू, चौथा तरीका है यूपीएससी का एग्जाम देके और पांचवा तरीका है डेपुटेशन के थ्रू। ये जो डेपुटेशन वाला तरीका है वो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में हैं। बाकी के जो चार तरीके हैं CBI ज्वाइन करने के वो कोई भी कर सकता है, कोई भी एग्जाम क्लियर करके CBI ज्वाइन कर सकता है। CBI में सैलरी और अदर बेनिफिट्स क्या मिलते हैं, अब बात कर लेते हैं CBI ki salary और अदर बेनिफिट्स की। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि आप CBI किसी भी लेवल पे ज्वाइन करो, चाहे एमटीएस लेवल पे चाहे आईपीएस लेवल पे, आपको और डिपार्टमेंट्स के कंपैरिजन में 20% एक्स्ट्रा सैलरी मिलती है। ये कमाल है एसएसए का, यानी कि स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस। जो भी थोड़ी सी रिस्की प्रोफाइल वाली जॉब्स होती हैं उसमें 20% एक्स्ट्रा सैलरी का बेनिफिट होता है। इसके साथ साथ आपको एक साल में 13 मंथ्स की सैलरी मिलती है। जी हाँ, 13 महीने की सैलरी मिलती है आपको। साथ ही साथ आपका जो फ़ोन का हर महीने का बिल होगा वो भी CBI का डिपार्टमेंट ही भरेगा। इसके साथ अगर आप ऑफिशियल टूर पे जाते हो तो वहाँ का जाने का, आने का, रहने का, खाने पीने का खर्चा भी डिपार्टमेंट ही रियम्बर्स करेगा, लेकिन एक लिमिट में। ऐसा नहीं है कि आप जितना मर्जी खा रहे हो, जितना मर्जी कहीं भी जो मर्जी कर रहे हो, ऐसा नहीं है। एक लिमिट तय की गई है डिपार्टमेंट के द्वारा। एग्जाम्पल के लिए अगर एक सब इंस्पेक्टर किसी ऑफिशियल टूर पे जाता है तो उसको ट्रेन का सेकंड क्लास का रेंट 800 रुपीज़ पर डे के हिसाब से रहने का रेंट, 900 रुपीज़ पर डे के हिसाब से खाने का रेंट और 300 रुपीज़ पर डे के हिसाब से ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है, यानी कि जिस भी मोड से वो ट्रैवल करता है, टैक्सी हो, ऑटो हो, जो भी मोड अवेलेबल हो। मतलब कि ओवरऑल एक सब इंस्पेक्टर को कैश इन हैंड जो सैलरी मिलती है वो है पचहत्तर हज़ार रुपये। और ये तो सिर्फ स्टार्टिंग है, इसके साथ साथ 3% हर साल जो इंक्रीमेंट लगता है वो अलग। मतलब कि मस्त सैलरी, मस्त इज्जत, अब यार और क्या चाहिए जिंदगी में। क्या CBI में Weapon यानी गन मिलती है? सबसे कॉमन क्वेश्चन, क्या CBI में गन मिलती है? बहुत कॉमन क्वेश्चन होता है ये एस्पायरेंट्स के मन में। आपको गन मिलेगी या नहीं मिलेगी ये डिपेंड करता है कि आप डिपार्टमेंट के किस सेक्शन में हैं।
अगर आप हाई रिस्क वाले सेक्शन में हैं या आप किसी हाई रिस्क वाले केस पे काम कर रहे हैं तो आपको गन इशू हो सकती है। अगर आप वेपन्स के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, हम बहुत जल्दी उस पर भी एक वीडियो लेकर आ जाएंगे। अच्छा, यूनिफॉर्म के बारे में भी इंस्टाग्राम पे काफ़ी लोग पूछते हैं, तो cbi में कोई यूनिफॉर्म नहीं होती, आपको फॉर्मल कपड़े पहनने होते हैं जैसे आप किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट जॉब में पहनते हैं। cbi में प्रमोशन कैसे हैं, स्लो हैं या फास्ट है? अब बात कर लेते हैं Promotions की। Promotions के हिसाब से cbi एक बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है। एसएससी की और जॉब्स के कंपैरिजन में यहाँ पे Promotions थोड़े फास्ट होते हैं। प्रमोट होके किस रैंक तक पहुंचोगे ये डिपेंड करता है कि आपने cbi किस एज में और किस रैंक पे ज्वाइन किया है। इसको थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको सभी रैंक्स के बारे में बता देती हूँ, नीचे से लेके ऊपर तक कौन-कौन सी रैंक्स होती हैं और एक रैंक से दूसरी रैंक में प्रमोट होने के लिए कितना समय लगता है। सबसे पहले होते हैं कांस्टेबल, उसके बाद उसके ऊपर होते हैं हेड कांस्टेबल, उसके बाद होते हैं एएसआई, एएसआई से ऊपर होते हैं एसआई यानी कि सब इंस्पेक्टर जो एसएससी सीजीएल से लगते हैं। सब इंस्पेक्टर से ऊपर होते हैं इंस्पेक्टर, फिर डीएसपी, फिर एसपी, फिर एसएसपी, फिर डीआईजी, फिर जॉइंट डायरेक्टर, फिर एडिशनल डायरेक्टर, फिर स्पेशल डायरेक्टर और फिर डायरेक्टर। ये जो cbi के डायरेक्टर की पोस्ट होती है ये किसी भी स्टेट के डीजीपी के इक्विवेलेंट होती है, यानी कि फुल पावर। अब फटाफट से बात कर लेते हैं Promotions की। अगर आप एसएससी सीजीएल के थ्रू Sub Inspector यानी एसआई लगते हो तो आपको इंस्पेक्टर बनने में लगभग पाँच साल लग जाते हैं। फिर इंस्पेक्टर से डीएसपी बनने में आपको लगभग दस से बारह साल लग जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा स्टैग्नेशन इंस्पेक्टर से डीएसपी बनने में है। यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी, आज से कुछ समय पहले तक अगर आप ऐसे ही ज्वाइन करते थे तो अपना प्रोबेशन पीरियड पूरा करके आप एक डिपार्टमेंटल एग्जाम क्लियर करके डायरेक्ट डीएसपी लगते थे, लेकिन अब वो एग्ज़ाम आजकल नहीं हो रहा, इसीलिए अब सिर्फ सीनियरिटी बेसिस पे ही Promotions होती हैं। डीएसपी से एएसपी बनने में आपको पाँच से छः साल लगते हैं, एसपी बनने में पाँच से छः साल और लगते हैं। अब देखो, अगर एक एस्पायरेंट अपनी फर्स्ट अटेम्प्ट में एसआई लग जाता है और एसएससी एक साल में रिजल्ट दे देती है, जो कि नहीं देती है, बट चलो मान लेते हैं कि वो एक साल में रिजल्ट आ जाता है, तो वो करीब 25 साल में एसआई लग जाएगा डिपार्टमेंट में। 30 से 32 की एज में इंस्पेक्टर बनेगा, 42 से 44 की एज में डीएसपी, 48-50 की एज तक एएसपी, 55 से 57 की एज तक एसपी और फिर एसपी रिटायर हो जाता है। ये तो है एक जनरल केस, लेकिन अगर आप इससे थोड़ा जल्दी या उससे थोड़ा लेट ज्वाइन करते हो डिपार्टमेंट तो आप उसी हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो। ऐसी और भी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई डाउट हो तो कमेंट कर देना, वीडियो कैसी लगी है ये भी कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।